नमस्कार दोस्तों, हमारे VERSAGLE चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम देने जा रहे हैं SUNDAY GADGETS NEWS। ये हमारा पांचवा एपिसोड होगा। इससे पहले हमने चार न्यूज़ दे चुका है। तो हमारे पास जो न्यूज़ है हम आपको बताने जा रहे हैं लावा फ़ोन की तरफ से, और भारतीय कंपनी एक ठो है जो जियो, जिसका ओएस जो होगा प्रगति ओएस होगा। तो पहले हम लावा की तरफ ही चल जाते हैं। लावा भारत में अपना पहला 5G फ़ोन लॉन्च करने जा रही है 9 नवंबर को, जिसका डिस्प्ले डिस्प्ले छोड़िए, जिसका प्रोसेसर होगा डायमेंसिटी 810, और इसका जो रियर साइड में जो कैमरा होगा वो चौंसठ मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा होगा, और इसमें बैटरी दिया जाएगा पाँच हज़ार एम एच, और ये जो Android जिस पर आएगा वो है 11, और इसका प्राइस लगभग बताया जा रहा है 19 से बीस हज़ार तक में। और जो लावा और माइक्रोमैक्स कंपनी है, भारतीय कंपनी, यही दो कंपनी जो मोटा मोटी तौर पर मोबाइल लॉन्च करती है। हमको लगा था कि इससे पहले माइक्रोमैक्स अपना 5G फ़ोन पहले लॉन्च करेगी, लेकिन माइक्रोमैक्स पीछे चला गई है, चली गई है। अब लावा लॉन्च करने जा रही है, तो हम भारतीयों के लिए तो ये खुशी की बात है। अब हम बढ़ते हैं jio phone next. Jio phone का हमने पहले ही न्यूज़ दे चुका था कि वो भारतीय बाज़ार में अपना सबसे सस्ता जो डिस्प्ले वाला फ़ोन होगा वो लॉन्च करने जा रही है, जिसका प्राइस लगभग हमने बताया था तीन हज़ार चार सौ निन्यानवे के आसपास होगा। उसका जो ओएस होगा वो खुद का होगा प्रगति ओएस, और ये इस उद्देश्य से रखा जा रहा है कि ये जो ओएस है वो प्रगति का नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि उनका उद्देश्य है कि हम प्रगति के पथ पर भारत भारत को ले चलें। और लावा कंपनी का जो हमने बताया, जो लावा जो 5G फ़ोन होगा वो अग्नि नाम से लॉन्च किया जाएगा। मैं चाहता हूं जैसा नाम रखा गया है काम भी वैसा ही हो, एकदम आग लगा दे लावा कंपनी भी मार्केट में, और प्रगति ओएस भी पूरे प्रगति के साथ ही अपने फ़ोन को और जारी रखें। तो हम अगले न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। जो न्यूज़ है वो है फेसबुक का, और बड़ा ही रोचक है और बड़ा ही अच्छा है। फेसबुक अपना नाम चेंज करने वाली है, अपना जो नाम है फेसबुक उससे अलग हट करके वो रखना चाहती है। उसका नाम होगा फेसबुक का meta, और meta का कुछ अर्थ भी होता है तो वो सब हम आपको बाद में बताएंगे। तो जो meta शब्द का जो अर्थ है वो हम आपको बताएंगे, लेकिन फेसबुक में जितने यूजर्स हैं तकरीबन तीन अरब यूजर्स हैं फेसबुक पर, और इन सब पर माने हम सब पर इसका असर पड़ने वाला है। इसका डिसीजन ले चुका है मार्क जुकरबर्ग ने कि हम इसका नाम चेंज करने वाले हैं।
तो इससे कुछ ज़्यादा तो कुछ होगा नहीं, लेकिन ये बड़ा ही मतलब रोचक तथ्य टाइप का हो गया। आपको ये नाम कैसा लगा हम आपको डायरेक्ट मीनिंग ही पहले बताते हैं, इसके बाद हम आपको ये समझाएंगे। क्योंकि कोई भी शब्द जब निकल करके आता है तो उसका कोई मीनिंग होता है। इसका जो शब्द है उसका मैं डायरेक्ट आपको जैसा लिखा गया है मैं पढ़ के सुनाता हूँ आपको, आप लोग को। उन्नीस सौ बिरानवे में साइंस फिक्शन लेखक नील स्टीफेंसन ने अपने उपन्यास स्नो केस में सबसे पहले metaverse शब्द का इस्तेमाल किया था, जो कि जो भी नाम निकल कर के आता है वो उपन्यासों से ही निकल कर के आता है। जैसे रोबोट का जो नाम है वो 1920 के कैरल कापेल नाटक से लिया गया था। वैसा ही ये जो metaverse जो नाम है वो उन्नीस सौ बिरानवे के में जो हम आपको लोग को नाम बता दिए साइंस फिक्शन लेखक, उसका उपन्यास से लिया गया है। इसका जो सीधे तौर पर इसका जो मतलब होता है वो मतलब होता है meta, जो बना है meta और वर्स से, तो इसका अर्थ होता है ब्राह्मण से परे। इस शब्द का उपयोग आमतौर पर इंटरनेट के भविष्य के पुनरावृत्ति की अवधारणा का वर्णन करने के लिए किया जाता है। तो मैंने आप लोग को इसका जो मीनिंग है उसको, उसको बता दिया। तो फेसबुक अपने नाम को चेंज करके meta नाम रखेगी। जैसे इन लोगों ने कहा है कि metaverse समझाने के लिए, तो जो क्वींसलैंड यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी में सीनियर लेक्चरर निक केली जो कहते हैं कि जब भविष्य में जब भी कुछ ऐसा आएगा, मतलब जैसे आविष्कार ऐसे तो होगा ही, तो इंद्रियों को जो महसूस कर सकते हैं वैसा हो सकता है। जैसे कि हम, जैसे हम, हमारा इंद्रिय जो सूंघ सकता है, जैसे हम छूते हैं तो उसको अनुभव कर सकता है, तो वैसा कुछ। तो इसी को ध्यान में रखते हुए इसका जो नाम है ये रखा गया है। चौथा न्यूज़ ये हो रहा है। तो जो व्हाट्सएप चैट है वो आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं Android टू iOS। तो इसका जो अब अभी जो कोई भी Android यूजर्स हैं, लेकिन वो भी जो Android 12 बेस्ड smartphone ही इसका जो फ़ायदा उठा सकेंगे। लेकिन इससे पहले Google पिक्सल में आपको Android 10 बेस्ड वो उसमें आप उसका जो आपका व्हाट्सएप जो है उसको ट्रांसफ़र कर सकेंगे। लेकिन बाकी सब जो अदर कंपनी है जैसे Google पिक्सल खुद भी होगी और बाकी कंपनी, तो वो अपडेट जो दिया जाएगा वो Android 12 बेस्ड smartphone ही उसका लुत्फ़ उठा सकेंगे। तो जितने भी यूज़र हैं Android वाले और उन्हीं का अगर फ़ोन है एप्पल iOS जो उसका OS होता है, तो आप इस पर अपना जो व्हाट्सएप है उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन इसका इस तरह ट्रांसफ़र ये होगा, आपको क्यूआर कोड को स्कैन करना होगा, अपना आईफोन से Android का क्यूआर कोड को स्कैन करना होगा, इसके बाद ही आप इसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो चलिए हम अगले न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। जो एप्पल कंपनी, इससे पहले एप्पल ही हमने बताया, फिर एप्पल ही जो अपना जो अपडेट लेकर के आ रही है iOS के लिए 14.8.1 और आईपैड के लिए 14.8.1 सॉफ्टवेयर अपडेट रिलीज करने जा करेगी। तो ये तो सिर्फ आपका सुरक्षित मैंने सुरक्षा देने के लिए ही ये अपडेट दिया गया है। तो जितने कोई यूजर्स हैं आप लोग अपना अपडेट कर लें। अब हम अगले न्यूज़ की तरफ बढ़ते हैं। पोको का नया फ़ोन जो आने वाला है 5G फ़ोन, ऐसा बताया जा रहा है कि जब पोको का नया फ़ोन आएगा जो नाम होगा शायद poco M four pro five G phone, तो आपको जो रेडमी का जो रेडमी नोट सीरीज़ का जो आपको जो 11 वाला जो सबसे कम कीमत वाला जो फ़ोन है वही सेम शायद वही फीचर्स रहेगा और भारतीय बाज़ार में उसको लॉन्च किया जाएगा और उसका नाम सिर्फ बदल करके मैंने रीब्रांडेड किया जाएगा और इसका नाम रखा जाएगा पोको फ़ोन और 5G फ़ोन होगा इसका। तो इससे पहले हमने एक न्यूज़ दे चुका है जो रेडमी के बारे में, तो आपको लोग को पता है कि उसमें कौन सा प्रोसेसर है। तो इससे पहले जो हम न्यूज़ दे दिए थे कि जो रेडमी का जो प्रो प्लस है उसमें आपको 12 सीरीज़ का प्रोसेसर दिया जाएगा डायमेंसिटी का, लेकिन ऐसा नहीं, जो लॉन्च किया गया चाइना में उसमें 9 सीरीज़ का ही प्रोसेसर दिया गया है डायमेंसिटी का। तो दोस्तों आज का न्यूज़ में इतना ही, हम मिलते हैं अगले संडे को कुछ और न्यूज़ को लेकर के। तब तक के लिए हमारे तरफ से नमस्कार।